नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस चैनल Bhaiyajiscreation art में। दोस्तों मेरे पास ये दो खाली अगरबत्ती के बॉक्स हैं, तो इससे मैं कुछ बनाने वाला हूं, तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये है मेरे पास अगरबत्ती का एक खाली बॉक्स। ऐसे मेरे पास दो बॉक्स हैं जिससे मैं बनाऊंगा एक ऑर्गेनाइजर, जिसे हम टेबल पर रख सकते हैं और उसके अंदर छोटी छोटी चीज़ें रख सकते हैं। हम इसको यहाँ से कुछ काट लेंगे। दोस्तों मैंने इसे काट लिया है कुछ ऐसे, और ठीक ही दूसरे वाले को भी काट लिया है। तो, तो दोस्तों चलिए अब इसे रंगीन बना लेते हैं। तो दोस्तों इसे रंगीन बनाने के लिए मैं इस्तेमाल करूंगा इस तरह के एक बिस्कुट के खाली पैकेट का। इससे ये बिस्कुट का खाली पैकेट भी रिसाइकल हो जाता है और कुछ नई चीज़ भी बनकर तैयार हो जाती है। तो चलिए इसको इस पर चिपका लेते हैं। तो दोस्तों मैंने दोनों पर चिपका लिया है इस चमकीले पेपर को। दोस्तों अब हम इसे बनाएंगे कुछ ऐसे कि एक तो रहेगा नीचे, एक रहेगा थोड़ा सा ऊपर। इसके अंदर भी हम कुछ रख सकते हैं, छोटी छोटी चीज़ें इसके अंदर भी रख सकते हैं। तो दोनों को इस तरह से मैं रखूँगा। तो बीच में कुछ चीज़ की ज़रूरत है, तो उसके लिए मैं इस्तेमाल करूँगा इस प्रकार की लकड़ी का। तो दोस्तों कुछ इतनी ऊंची हमें लकड़ी चाहिए, तो इस साइज़ की लकड़ी मैं काट लूँगा। तो दोस्तों कुल चार पीस की हमें ज़रूरत पड़ेगी, इतने इतने बड़े। तो चलिए मैं इसे काट लेता हूँ। तो दोस्तों मैंने ये चार पीस काट लिए हैं। दोस्तों अगर इसे मैं यहाँ पर टेप से चिपकाऊंगा तो ये खुल सकता है, और अगर ज़्यादा भारी वजन रखा तो ये मुड़ जाएगा। तो दोस्तों इसे मजबूती से बांधने के लिए मैं इस्तेमाल करूँगा इस प्रकार के वायर का। ये तार है लोहे का, इसी का मैं इस्तेमाल करूँगा। तो दोस्तों मैंने लोहे के तार में से ये चार छोटे छोटे टुकड़े कर लिए हैं। इसी की सहायता से हम इस लकड़ी को इस बॉक्स के ऊपर लगाएंगे। और दोस्तों इससे पहले कि हम इसे बॉक्स के ऊपर लगाएं, इसे भी हम रंगीन बना लेते हैं। तो दोस्तों ये चारों तैयार हैं। चलिए अब हम इनको इस पर लगा लेते हैं इस तार की सहायता से। तो सबसे पहले दो होल करने पड़ेंगे यहाँ पर। ये हो गया। अब यहाँ पर एक होल होगा, तो ये हो गया। इसको बाहर से मोड़ लेंगे। ये बिल्कुल टाइट और फिट हो गया है। तो दोस्तों ये थोड़ा सा और हिल रहा है, तो एक और तार मुझे लगता है कि इस पर लगाना पड़ेगा। तो चलिए एक और तार इस पर लगा देते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर दो तार लगा दिए हैं और ये एक्स्ट्रा तार था उसे मैंने काट लिया है। अब ये हिलेगा नहीं, दो ही तरफ लग, मैंने लगा दिया है। ठीक इसी तरह से एक यहाँ पर और एक यहाँ, एक यहाँ, तो चारों को मैं लगा लूँगा। तो दोस्तों मैंने इसके चारों तरफ तार से ये चार लकड़ियाँ लगा ली है। डबल डबल मैंने तार लगाए हैं ताकि ये हिले नहीं।
दोस्तों अब ये कुछ ऐसा दिख रहा है। अंदर की तरफ मैं रंगीन पेपर लगा दूंगा बाद में, और अब इसके ऊपर मैं ये बॉक्स लगा दूंगा तार की सहायता से। तो दोस्तों मैंने तार की सहायता से ऊपर वाले बॉक्स को भी इसमें लगा दिया है और देखिए चारों तरफ मैंने तार से इसे लगाया है, दो दो तार लगाए हैं मैंने। और ये लोहे के तार है और ये लकड़ी है, ये तो आपने देखा ही है। और ये काफ़ी कड़क पुष्टे वाला बॉक्स है अगरबत्ती का, तो ये बन चुका है। अब इसके अंदर रंगीन पेपर मैं बिछा दूंगा। तो, तो दोस्तों ये काइट पेपर है जिससे पतंग बनती है, तो इसे मैं लगा दूंगा इसकी सतह पर। तो दोस्तों मैंने इस पर ये काइट पेपर बिछा दिया है, चिपकाया नहीं है क्योंकि जब भी ये गंदा होगा तो मैं इसे आसानी से बदल सकता हूँ। और जो ये चमकीली पन्नी मैंने चिपकाई है इस पर मैं गीला कपड़े से साफ़ कर सकता हूँ अगर इसमें धूल लगती है तो। और यहाँ भी मैंने ये बिछा दिया है। तो दो ये जो लोहे के तार नज़र आ रहे हैं तो इसे भी मैं कवर कर दूंगा इसी प्रकार के चमकीली पन्नी से, तो चलिए, क्योंकि ये अच्छे नहीं लग रहे हैं देखने में। तो दोस्तों ये बनकर पूरी तरह से तैयार है। यहाँ पर जो तार नज़र आ रहे थे इस पर भी मैंने इसी प्रकार का चमकीला कागज़ चिपका दिया है टेप की सहायता से। तो दोस्तों मैं अब इसमें कुछ सामान रख देता हूँ। नेल कटर, ये चश्मा है और एक और है और एक मोबाइल, ये टेप, ये कैंची। तो दोस्तों इसमें काफ़ी सारे सामान रख सकते हैं। मैंने एग्जाम्पल के तौर पर कुछ सामान इसमें रखे हैं, मैं भी इसमें काफ़ी कुछ रखूँगा। तो दोस्तों बनकर तैयार है हमारा ये ऑर्गेनाइज़र। इसके अंदर नीचे मोबाइल रखा हुआ है, ऊपर चश्मे हैं और भी काफ़ी सारी चीज़ें इसमें रख सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर मैंने ये दो तीन चीज़ें इसमें रख दी थी। तो ये बनकर तैयार है हमारा ये छोटा सा ऑर्गेनाइज़र, जिसको टेबल पर रख सकते हैं हम। छोटी छोटी चीज़ें इसमें रख सकते हैं, मोबाइल भी रख सकते हैं। मेरे हाथ में जो अभी मोबाइल है सैमसंग गैलेक्सी ए फिफ्टी, ये भी इसमें बड़ी ही आसानी से मैं रख सकता हूँ। अभी मैं रख के बता नहीं सकता क्योंकि मेरे पास एक ही मोबाइल है जिससे मैं वीडियो बनाता हूँ। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। और उम्मीद है कि आपको ये ऑर्गेनाइज़र और मेरी वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। ऐसी और आर्ट एंड क्राफ्ट की वीडियो देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो ज़रूर कीजिएगा मेरे इस पेज को। और वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर कीजिए, कमेंट करके बताइए कि वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।